हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे अक्षय तृतीया के बारे में। कब है अक्षय तृतीया, इसका क्या महत्व है और क्या शुभ मुहूर्त है। तो अक्षय तृतीया वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है दोस्तों। इस साल अक्षय तृतीया 10 मई दिन शुक्रवार को मनाया जाएगा। मान्यता है कि इस दिन सोने चांदी की खरीद करना बहुत ही शुभ होता है। इस दिन खरीदी गई किसी भी वस्तु में अनंत वृद्धि होती है। आइए आपको बताते हैं अक्षय तृतीया का क्या महत्व है और कौन सा शुभ मुहूर्त है। अक्षय तृतीया अब की बार 10 मई को शुक्रवार को है। अक्षय तृतीया को धार्मिक मान्यताओं के अनुसार हर कार्य के लिए बहुत शुभ मुहूर्त माना जाता है। इस दिन सोना चांदी और कोई भी नया सामान खरीदने का खास महत्व है, शास्त्रों में बताया गया है। इस दिन माँ लक्ष्मी की पूजा करने से आपको विशेष लाभ प्राप्त होता है और उनकी कृपा से आपके घर में, परिवार में सुख समृद्धि बढ़ती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अक्षय तृतीया के दिन पौराणिक घटनाएं हुई थी, इसलिए इसे एक अबूझ मुहूर्त के तौर पर माना जाता है। दोस्तों, आइए आज आपको बताते हैं अक्षय तृतीया का शुभ मुहूर्त क्या है और इसका महत्व और मान्यताओं के बारे में। अक्षय तृतीया का शुभ मुहूर्त के बारे में बात करते हैं। अक्षय तृतीया 10 मई शुक्रवार को सुबह चार बजकर सत्रह मिनट पर होगा और इसका समापन 11 मई के दिन सुबह दो बजकर पचास मिनट पर हो जाएगा। अक्षय तृतीया का शुभ मुहूर्त 10 मई के दिन पाँच बजकर उनचास मिनट से दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट के बीच है। मान्यता है कि अक्षय तृतीया के शुभ मुहूर्त में किए गए हर कार्य में सफलता प्राप्त होती है। अब बात करते हैं अक्षय तृतीया का महत्व क्या है। अक्षय तृतीया का धार्मिक महत्व बहुत ही खास माना गया है दोस्तों। इसे युगादि तिथि भी माना जाता है। मान्यता है कि इस दिन भगवान विष्णु के परशुराम अवतार का जन्म हुआ था। अक्षय तृतीया के दिन युधिष्ठिर को कृष्ण जी ने अक्षय पात्र दिया था, जिसमें कभी भी भोजन समाप्त नहीं होता था और इसी पात्र से युधिष्ठिर अपने ज़रूरतमंद लोगों को भोजन करवाते थे। इसलिए अक्षय तृतीया के दिन दान पुण्य करने का भी विशेष महत्व माना जाता है। अक्षय तृतीया के दिन त्रेता युग का भी आरंभ हुआ था। इसी शुभ दिन पर गंगा का अवतरण भी धरती पर हुआ था। दोस्तों, इसी विशेषताओं की वजह से अक्षय तृतीया के दिन को साल का सबसे शुभ मुहूर्त माना जाता है। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और दोस्तों, जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें जिससे इसका फ़ायदा वो भी उठा सके। और इसी तरीके की नई नई जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं इसी तरीके की नई नई वीडियो शेयर करती रहती हूँ। धन्यवाद।